हेलो फ्रेंड्स, आपका मेरे एक और वीडियो में स्वागत है। आज हम Aeroponic farming के बारे में पढ़ेंगे। Aeroponic farming हमारी वो फार्मिंग होती है इसमें हम प्लांट को बिना सोइल की मदद के हम ग्रो करते हैं, वो भी थोड़े मिस्ट इन्वायरमेंट के अंदर, थोड़ा मतलब थोड़ा पानी छिड़कते हैं उसके ऊपर और हवा के अंदर उसको ग्रो करते हैं। अब इस फार्मिंग से होने वाले बेनिफिट की बात करते हैं। तो हमारा पहला तो बेनिफिट ये है कि हमारी जो फसल जो है, मतलब जो क्रॉप होगी वो करीब करीब तीन गुना ज़्यादा स्पीड से ग्रो कर जाती है। और दूसरा है हमारा इसमें कम से कम पानी यूज़ होता है, 98% तक की पानी की बचत हो जाती है। और तीसरा है इसमें अगर हम वर्टिकली ग्रो करते हैं क्रॉप को तो हमारा स्पेस भी बहुत ज़्यादा बच जाता है और इस मेथड से हमारा पोल्यूशन भी कम होता है और उससे प्रॉब्लम भी फिर कम होगी हमारी। और इसकी कुछ डिसएडवांटेज के बारे में बात कर लेते हैं। तो इसकी सबसे पहली तो डिसएडवांटेज है कि ये थोड़ा कॉस्टली होता है, इसमें टेक्निकल इक्विपमेंट यूज़ होते हैं इसलिए थोड़ा ज़्यादा कॉस्टली हो जाता है। दूसरी है क्योंकि इसमें जो है ना हमें हाई प्रेशर चाहिएगा, पंप, स्प्रिंकलर, पानी छिड़कने के लिए पौधों के लिए, तो अगर वो डैमेज हो जाते हैं तो हमारी क्रॉप ख़राब हो जाएगी। और हमारा तीसरा है इसमें हमें नॉलेज होनी चाहिए कि मतलब कितना पानी चाहिए किसको और कितना न्यूट्रिशन चाहिए, क्योंकि सब चीज़ हमें आर्टिफिशियली प्रोवाइड करनी होती है। तो अगर इसकी पूरी नॉलेज नहीं है तो हमारी क्रॉप को हार्म भी कर सकता है, तो दिक्कत हो सकती है। और इसका फ्यूचर स्कोप तो बहुत अच्छा होने वाला है क्योंकि इतने सारे Benefits हैं इसके, तो फ्यूचर स्कोप इसका बहुत बढ़िया होने वाला है। कम लैंड पे हम इतनी ज़्यादा क्रॉप की मात्रा हमें ज़रूरत पड़ेगी, जिस तरह से पॉपुलेशन बढ़ रही है तो हमें इसकी फार्मिंग, ऐसी फार्मिंग करने की सबसे ज़्यादा ज़रूरत है। Thank you for watching, please like share and subscribe.